इंग्लेंड में एक शेहर है शेफिल्ड यहां रहने वाले सारा बैरिस और ब्रांडन मेजन को 35 साल की सजा सुनाई गई है क्योंकि दोनों ने मिलकर अपने दो बच्चों की हत्या कर दी थी इस साल मई के महीने में सारा 35 साल की है ब्रांडन 49 साल का है ब्रांडन सारा का हाफ ब्रदर था दोनों की मा एक ही थी यानि दोनों भाई बहन थे लेकिन दोनों के बीच कई साल से शारीरिक संबंध भी थे ये बात किसी को पता नहीं थी ब्रांडन सारा के छे बच्चों का पता था लेकिन सबके लिए वो सारा का भाई था जो छे बच्चों की देखरे करता था अब सवाल आता है कि दोनों ने अपने बच्चों की हत्या क्यों की सारा छे बच्चों के साथ अकेली रहती थी दुनिया की नजरों में वो single mother थी जिसे उसका भाई सपोर्ट करता था Brandon अकसर ही सारा के घर पर आता जाता रहता था उसके बच्चों को भी इस बात की जानकारी नहीं थी कि Brandon उनका पिता है बच्चों को ये बताया गया था कि उनके पिता की मौत हो चुकी है वो भी दूसरे विश्व्यूत के दौरान हिरानी वाली बात तो ये है कि बच्चे इस बात पर यकीन भी करते थे सारा और ब्रैंडन को इस बात का डर था कि कहीं उनके रिलेशन्शिप के बारे में सब को पता ना चल जाए और अगर ऐसा हुआ तो उनके बच्चों को उनसे दूर कर दिया जाएगा अधिकारी बच्चों को अपनी केर में ले लेंगे इस डर के बजहां से दोनों ने सोचा कि बच्चे मर जाएं तो ज्यादा सही रहेगा फिर दोनों ने मिलकर उन्हें मारने की प्लानिंग की चार बच्चों को जबरन कुछ दवाएं खिलाई सोचा कि बच्चे मर जाएंगे लेकिन बच्चों को कुछ नहीं हुआ उसके बाद 24 मई के दिन सारा ने अपने 13 साल की बेटे ट्रिस्टन की हत्या कर दी वहीं ब्रैंडन ने 14 साल के बलेक को मार डाला दोनों ने गला दबा कर अपने बच्चों की हत्या की इसके बाद उनके सिर पर प्लास्टिक की थैले भी बांध दी ताकि उनके जिन्दा होने की कोई भी संभावना ना बचे फिर सारा ने अपने एक और बेटे को पानी में डुबा कर मानने की कोशश की लेकिन वो मरा नहीं इसके बाद वो अपने सभी बच्चों को लेकर अपने बेडरूम में चली गई जहां से उसने पुलीस को कॉल किया पुलीस उसके घर पहुची तो सारा ने जुट बोला कहा कि उसके दो बेटे पडोसियों के साथ हैं और अब वो मर चुके हैं लेकिन पुलीस ने कुछी समय में पूरा मामला समझ लिया सारा और ब्रैंडन को गिरफतार कर लिया गया फिर दोनों के खिलाफ केस चला शेफिल क्राउन कोट ने दोनों को दो हत्या के मामले में छे बचों की हत्या की साज़श के मामले में और पाश लोगों की हत्या करने की कोशश करने के मामले में 35 साल की सजा सुना दी है एक और बात, पुलीस ने जब बाकी चार बच्चों से पूचताश की तब बच्चों ने ये भी बताया कि साहरा उनसे कहती थी कि उसने बच्चों को जिंदिगी दी है तो वो उनसे उनकी जिंदिगी छीन भी सकती है नमस्कार अदाब मेरा नाम है सर्वत और आप देख रहे हैं दीललन टॉप अगर ये वीडियो आप फेस्बुक पे देख रहे हैं तो प्लीस हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करिए अगर ये विडियो आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल दी ललन टॉप को सब्सक्राइब करिए साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजे ताकि जब भी हम कोई नया विडियो अप्लोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे झाल